नमस्ते डियर पेरेंट्स, आप सब कैसे हैं? आई होप कि आप बहुत अच्छे होंगे। तो आज छोटे बच्चों के लिए मैं कुछ सिखाने जा रही हूँ। good manners के कुछ वर्ड्स जो आप बच्चों को यूज़ करना चाहिए, है ना? क्योंकि अगर आप वो वर्ड्स यूज़ करते हैं ना तो क्या होता है पता है, सब बोलेंगे आप बहुत गुड बॉय और गुड गर्ल हो। तो चलो मैं आपको सिखाती हूँ कौन कौन से ऐसे वर्ड हैं जो आपको गुड बॉय और गुड गर्ल्स बना सकते हैं। तो चलिए देखें, चलिए देखते हैं और सीखते हैं। Okay. So dear children, you can see in this picture, आप देखो इस पिक्चर में क्या हो रहा है। पापा जो हैं वो क्या कर रहे हैं, न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं और मम्मा चाय पी रही है। तब वहाँ पे एक छोटी सी उसकी डॉटर आती है पापा मम्मा की, और वो क्या बोल रही है पापा मम्मा को, गुड मॉर्निंग। तो पता है प्यारे बच्चों, जब सुबह होती है ना तो सारे बच्चे है ना अपने पापा मम्मा को आपको गुड मॉर्निंग बोलना चाहिए, because this is one good manner, पता है आप सबको। और अगर आपको good boy good good girl बनना है तो इन वर्ड्स को यूज़ करना है डेली, ठीक है। जब भी आप सुबह उठें तो किसी को भी देखें, पापा मम्मी को, अंकल को, आंटी को, भैया को, सबको क्या बोलना है आपको, गुड मॉर्निंग पापा, गुड मॉर्निंग मम्मा, गुड मॉर्निंग भैया, ठीक है। तो आपको गुड मॉर्निंग वर्ड को यूज़ करना है अपने डेली लाइफ में। चलो अब नेक्स्ट वर्ड दिखाती हूँ क्या है। ओ माय गॉड, लुक हियर, यहाँ पे you can see in this picture, oh mamma is giving something to her daughter, yes, and she is feeling very happy. आपने देखा यहाँ पे एक मम्मा है, ठीक है, वो अपनी बेटी को क्या दे रहा क्या दे रही है, वो उसे गिफ्ट दे रही है। तो पता है उस लड़की ने क्या बोला, थैंक यू। तो you should always say thank you when somebody gives you gift. अगर आपको कभी भी कोई कुछ गिफ्ट देता है ना तो आपको क्या बोलना चाहिए, आपको उस गिफ्ट को लेकर थैंक यू बोलना चाहिए। क्या बोलना चाहिए, थैंक यू, है ना। तो सब क्या बोलेंगे, अरे वाह ये बच्चा तो बहुत ही अच्छा बच्चा है, ये तो गुड गर्ल गुड बॉय है, है ना। तो you should use this word, okay. चलो अब नेक्स्ट देखते हैं। हम्म, you can see in this picture there are two boys, they are they are students, है ना। तो क्या हो रहा है देखो, आपको एक बच्चा जो है उसके पास बुक है स्टोरी वाली और दूसरे बच्चे के पास तो बुक नहीं है। तो अगर आपके पास कोई चीज़ नहीं है और आपको किसी फ्रेंड से चाहिए या किसी से भी चाहिए, यू शुड यूज़ प्लीज़. आप क्या बोलेंगे, प्लीज़।
Please share this story book. तो आप क्या बोलेंगे कि प्लीज़ मुझे भी ये वाला स्टोरी बुक अपने साथ शेयर करने दो। तो पता है जैसे ही आप प्लीज़ बोलोगे ना तो आपके सामने वाला जो है ना आपकी बात जल्दी मान लेगा, है ना। तो ये क्या है, good manners के वर्ड है प्लीज़। अगर आपको पापा से मम्मा से कुछ चाहिए होता है ना तो आप ऐसे बोलना, mamma mamma please give me one toy, papa will you please give me one toy car. तो इस तरीके से जब आप प्लीज़ वर्ड यूज़ करते हैं ना तो पता है क्या होता है, आप गुड बॉय और गुड गर्ल बन जाते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट वर्ड क्या है। Now look here, in this picture you can see there is one boy and girl. तो पता है क्या हुआ, यहाँ पे जो लड़का है ना गलती से उससे क्या है, इस गर्ल को चोट लग गया है ना, बाय मिस्टेकली ही हर्ट, है ना। तो उसने क्या बोला, सॉरी। तो पता है आपको जब भी कभी भी गलती से आपसे किसी को चोट लग जाए या धक्का लग जाए तो what you should say, you should say sorry. जैसे ही आप सॉरी बोलोगे ना तो सब बोलेंगे अच्छा इस बच्चे ने तो गलती से किया और इसने मुझे सॉरी भी बोल दिया। तो सब बोलेंगे ओहो this boy और this girl is very good boy good girl. तो आपको भी इन वर्ड्स को यूज़ करना है डेली लाइफ में, ओके। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट। ओ यहाँ देखो इस पिक्चर में there is one boy, girl and one teddy bear and what they are saying to their papa. वो अपने पापा को क्या बोल रहे हैं, what they are saying, they are saying good night. जब हम सुबह उठते हैं तो पापा मम्मा को गुड मॉर्निंग बोलते हैं और जब हम रात को सोने जाते हैं तो हम क्या बोलते हैं, गुड नाइट। तो जब भी आप बच्चों अगर आप सोने जाओ ना तो आप पापा मम्मा को, भैया को, अंकल को, आंटी को, सबको क्या बोलना है आपको, गुड नाइट, है ना। तो अगर आप ये सारे वर्ड्स यूज़ करोगे ना तो सब आपको यही बोलेंगे, बेटा you are very good boy, you are very good girl. तो एक बार रिपीट करें कौन कौन से वर्ड्स थे जो हमने अभी सीखा है। चले चलो मेरे साथ आप सभी बोलेंगे, ठीक है। Good morning. Every morning you have to say good morning to your parents. Now next, when someone gives you gift, what you have to say? You have to say thank you. Now next, please. When you want something, है ना, तो what you have to say? You have to say please. Now next, If by mistakenly you hurt someone, what you have to say? You have to say sorry. Okay, now next is when you go to bed at night, what you have to say? You have to say good night papa, good night mama. So बच्चों, आपको कैसा लगा good manners के वर्ड? तो आपको क्या करना है? सो, बच्चों, जो वर्ड्स मैंने अभी आपको सिखाया good manners वाले ना, आपको इन वर्ड्स को हमेशा हर रोज़ यूज़ करना है। और अगर आप ये वर्ड्स यूज़ करेंगे ना तो everyone will say you are good boy and you are good girl. तो अगर आपको अच्छा बच्चा बनना है, है ना, तो you should use this word, है ना। आपको जो जो वर्ड्स मैम ने सिखाया ना, good morning, sorry, thank you, good night, तो ये सारे वर्ड आपको यूज़ करना है, ठीक है। तो आप मैम की बात मानोगे ना, और इन वर्ड्स को यूज़ करना है आपको डेली लाइफ में। सो आई थिंक आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, तो अच्छी लगी हो तो इसे अपने फ्रेंड के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ठीक है। थैंक यू, बाय बाय, नमस्ते।